दिन भर के ताज़ा खबरों के साथ हाजिर हूँ मैं फरहीन हसन। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारे वीडियोस और देश व दुनिया की खबरें अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए देखते हैं देश और दुनिया भर की टॉप ब्रेकिंग न्यूज़। Patna विश्वविद्यालय का बजट पारित करने के लिए 29 जनवरी को सीनेट की बैठक। उल्लेखनीय है कि सीनेट की पिछली बैठक में 2020-21 के लिए पाँच सौ अड़सठ दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए का बजट पारित हुआ था। इस बार बजट इससे अधिक हो सकता है। बजट निर्धारण की प्रक्रिया 15 जनवरी तक पूरी होने की उम्मीद है। गौरतलब है कि पीयू सीनेट की पिछली बैठक में उठे मुद्दे पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। जापान में 10 साल में दोगुनी हुई मुस्लिमों की आबादी। जापान में मुस्लिम आबादी इतनी तेज़ी से बढ़ी कि सरकार और प्रशासन सब हैरान है। जापान की टोटल मुस्लिम आबादी की बात करें तो उसमें पचास हज़ार जापानी लोग भी शामिल हैं जो धर्म बदल कर मुस्लिम बने हैं। भारतीय विशेष वर्गीय मीडिया इसे समस्या बताने में जुटी है। कृषि मंत्री बिहार द्वारा किया गया बिहार कृषि निवेश प्रोत्साहन नीति की ऑनलाइन आवेदन प्रणाली का शुभारंभ। मापतौल उपकरणों के सत्यापन मुहरांकन हेतु ऑनलाइन शुल्क जमा की सुविधा का शुभारंभ। जहानाबाद में जिला पदाधिकारी श्री नवीन कुमार की अध्यक्षता में भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी द्वारा 150 जरूरतमंद लोगों के बीच कंबल का वितरण किया गया। बिहार में बीपीएससी इस वर्ष 9,543 पदों पर बहाली करेगी। कानपुर के अमित ने छह विषयों में पास किया UGC NET exam, India book of records में दर्ज हुआ नाम। कटिहार में सब इंस्पेक्टर समेत तीन पुलिस पदाधिकारी बर्खास्त। शराब और अन्य मामले में दोषी पाए जाने के बाद एसपी के अनुशंसा पर पूर्णिया परिक्षेत्र के आईजी सुरेश कुमार चौधरी ने सब इंस्पेक्टर समेत तीन पुलिस पदाधिकारी को सेवा से बर्खास्त कर दिया है। एसपी विकास कुमार ने पुष्टि करते हुए बताया कि सब इंस्पेक्टर दिलीप कुमार ओझा, सहायक अवर निरीक्षक जाकिर हुसैन व संजीव कुमार पासवान को सेवा से बर्खास्त किया गया है। देश व दुनिया की खबरों के लिए जुड़े रहें Seemanchal Press के साथ। धन्यवाद।